Good morning students. हमारे इस फोर्थ लेक्चर थ्योरी ऑफ इक्वेशन में आज हम कुछ फंडामेंटल्स थ्योरम्स के बारे में बात करेंगे। तो पहली थ्योरम हमारे पास है फैक्टर थ्योरम, गुणनखंड प्रमेय। गुणनखंड प्रमेय इसका स्टेटमेंट ही हमें याद रखना है क्योंकि स्टेटमेंट से हमारे पास एग्जाम्पल सॉल्व हो जाएंगे। इसका स्टेटमेंट ये कहता है if alpha is a root of equation f x equal to zero, यानी इस f x equal to zero का एक मूल अल्फा हो तो if alpha is a root of equation f x equal to zero then the polynomial f x, then the polynomial f x, जब मैंने इस एफ एक्स इक्वल को इक्वल टू जीरो किया था तो इक्वेशन बन गई थी, तो मेरे पास पॉलिनोमियल जो है then the polynomial f x is exactly divisible by x minus alpha, जो मैंने इसका रूट लिया था, और x minus अल्फा जो है is a factor of f x, is a factor of f of x, और इसका विलोम भी सत्य है। यानी हिंदी में अगर इसका स्टेटमेंट है तो क्या कहेंगे, यदि समीकरण f x equal to zero का एक मूल अल्फा हो तो बहुपद, कौन सा बहुपद, एफ एक्स, जिसको मैंने इक्वल टू जीरो करके इक्वेशन बना दी थी, एफ एक्स जो है वो एक्स माइनस ए से पूर्णतः विभाज्य, तो यहाँ पर मैंने कहा ना डिविजिबल है, पूर्णतः विभाज्य है, या एक्स माइनस ए जो है वो एफ एक्स का एक गुणनखंड है होगा, ठीक है, और इसका विलोम भी सत्य है। तो ये हमारे पास पहली थ्योरम हो गई फैक्टर थ्योरम। जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे हम आपको बताते जाएंगे कि कहाँ पर कौन सी थ्योरम का स्टेटमेंट अप्लाई हो रहा है या कौन सी थ्योरम हम अप्लाई कर रहे हैं। सेकंड थ्योरम मेरे पास है इसमें कि every equation of nth degree, every equation of nth degree, अगर हमारे पास n कोटि की कोई समीकरण है, n is less than equal to one has exactly has exactly n roots।
मैंने बताया था अगर n आपके घात के समीकरण है तो उसके पूरे n roots हो सकते हैं, ठीक है, and no more, and no more, ठीक है। अब ये कह रहा है कि जैसे हमारे पास n घात की कोई समीकरण में लिख देता हूँ या पॉलिनोमियल लिख देता हूँ, सपोज कीजिए a zero x is to the power n plus a one x is to the power n minus one plus a two x is to the power n minus two, और लास्ट में चलते चलते जा रहा है ये मेरे पास a n equal to zero के एन मूल आपके पास है, ठीक है। इसके साथ कंडीशन है a zero is not equal to zero, a zero is not equal to zero, इसके एन आपके पास मूल होंगे। लेकिन अगर ये कहता है कि नो मोर, मैंने कहा अगर एन से ज्यादा नहीं हो, लेकिन आपको एक एग्जांपल मैंने पहले बताया था अगर एन से ज्यादा हो तो फिर वो इक्वेशन आपकी आइडेंटिटी हो जाती है, सर्वसमिकाएं हो जाती है। जैसे मैंने एक एग्जांपल आपको दिया था इसका, x square minus two x plus one minus x minus one का whole square equal to zero, ये एक आइडेंटिटी है, ये एक आइडेंटिटी है। क्यों? क्योंकि x का, x के प्रत्येक मान के लिए, x के प्रत्येक मान के लिए इक्वेशन सेटिस्फाइड होती है, x के प्रत्येक मान के लिए this equation is equal to zero, यानी हर वैल्यू जो आएगी उसके लिए ये आपके पास सेटिस्फाइड होगी। तो ऐसी जो आपके पास समीकरण है वो आपके सर्वसमीकरण कहलाएगी। यदि समीकरण के मतलब एक से अधिक आपके पास वैल्यूज आ रही है, यानी यहाँ पर तो n values आएगी तो आप n इसमें इसके रूट्स हो जाएंगे, यानी x के n से ज्यादा मान के लिए सेटिस्फाइड नहीं होगी पहली वाली जो इक्वेशन है। बट इसमें आपके पास n के कितने भी मान, x के कितने भी मान रखते जाओ, जैसे x की पावर टू है तो यहाँ पर x की पावर टू का मतलब आपके पास दो घात की समीकरण हुई तो दो ही मान इसमें आने चाहिए, लेकिन ये दो से ज्यादा मान के लिए भी सेटिस्फाइड हो रही है और हाँ, मतलब x के अनंत मानों के लिए ये आपके पास सेटिस्फाइड हो रही है। अब आपके पास तीसरा है, तीसरी थ्योरम जो है वो आपके पास है, थर्ड थ्योरम जो है, थर्ड स्टेटमेंट है, if the coefficient in the equation are all rational, rational का मतलब है आपके पास alpha plus root of beta, अभी मैं कॉम्प्लेक्स में नहीं लिख रहा हूं। अगर आपके पास सपोज कीजिए यदि समीकरण के गुणांक परिमेय हो, एक तो प्योरली विशुद्ध रियल होते हैं या विशुद्ध काल्पनिक होते हैं, अगर आपके पास किसी समीकरण के गुणांक परिमेय हो, सपोज कीजिए इस रूप में है जहां पर बीटा जो है, बीटा के साथ कंडीशन है पूर्ण वर्ग नहीं हो, यानी आपके पास परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो, ये पूर्ण वर्ग नहीं हो, ये कंडीशन इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या लेंगे, अगर ये है तो हम इसका एक मूल सीधा सीधा ले लेंगे माइनस बीटा, भी इसका एक मूल होगा, ठीक है। If the coefficient in the equation are all rational and alpha plus beta, alpha plus beta is one of its root, one of its root, then alpha minus beta is also a root of that equation. यानी इरेशनल रूट्स जो है वो भी आपके पास कॉन्जुगेट रूप में आते हैं। यानी यहाँ अगर आपके पास ये आपके पास आ रहा है प्लस का बीटा, तो नीचे हम माइनस का अंडर रूट बीटा लिख देंगे। सपोज कीजिए ये वाइस वर्सा, अगर आपके पास एक रूट ये आ जाता है तो हम इसका दूसरा रूट, इसका कॉन्जुगेट क्या लिख देंगे, ये इसका दूसरा रूट होगा। ये अगर मेरे पास गिवन है तो इसको मैं डायरेक्टली ले सकता हूँ, अगर ये गिवन है तो मैं इसका रूट ये ले लूंगा, ठीक है। अब इसी तरीके से हम बात करते हैं, अगर हमारे पास कॉम्प्लेक्स में हो, सपोज कीजिए यदि समीकरण के गुणांक वास्तविक हो तथा इसका एक मूल, समीकरण के गुणांक तो हमारे पास वास्तविक ही होंगे रियल, लेकिन अब अगर इसका एक गुणांक या इसका एक कोफिशिएंट हमारे पास होता है अल्फा प्लस आयोटा बीटा, तो हम इसका एक कॉन्जुगेट इसका लिख देंगे अल्फा माइनस आयोटा बीटा, इसका दूसरा रूट होगा। अगर ये पहला रूट है सम्मिश्र, अगर आपके पास ये है रूट मूल, तो ये अगर आपके पास पहला मूल है जो गिवन है, ये आपको दिया गया है, तो हम इसको दूसरा रूट मान लेंगे, दूसरा रूट मान लेंगे, मतलब इसको दूसरा रूट ले लेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो आपके पास कॉन्जुगेट है इसका, वो आपके पास हो जाएगा ये, और वाइस वर्सा अगर आपके पास अल्फा माइनस बीटा जो है वो अगर ये पहला मूल है तो मैं क्या लिखूंगा, अल्फा प्लस आयोटा बीटा इसका दूसरा मूल हो जाएगा। अगर ये इस रूप में दिया हुआ है तो हम इसको इस रूप में लिख लेंगे। मतलब ये कह रहा है कि imaginary roots occur in conjugate pairs, जैसा हमारे पास रेशनल आया था उसी तरीके से हमने इसको भी इसके संयुग्मी रूप में लिखा है। कॉन्जुगेट रूप जो होगा उसका क्या हो जाएगा, माइनस आयोटा जो है प्लस का वो माइनस आयोटा हो जाएगा और माइनस आयोटा जो है वो प्लस आयोटा में बदल जाएगा। ये सिर्फ स्टेटमेंट बता रहे हैं, इससे आगे आपको क्वेश्चन करने में आसानी रहेगी। फिर एक और इम्पोर्टेंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि if there are any two real numbers, if there are any two real numbers say a and b, मान लीजिए ए और बी आपके पास कोई दो रियल नंबर है, such that f of a and f of b।
Are opposite sign, f of a जो है वो आपके पास अगर प्लस है तो एफ ऑफ बी आपके पास माइनस है। तो अगर इसको हम एफ ऑफ ए रखते हैं, एफ ऑफ एक्स में अगर ए इक्वल टू कोई भी वैल्यू है और उस पर अगर उसको सॉल्व करते हैं वो पॉजिटिव आती है, और जब इसको सॉल्व करते हैं वो नेगेटिव आती है। इसका मतलब हमारे पास जो रूट है वो lies between in between a f of a and f of b, इन दोनों के बीच में हमारे पास ये एक कम से कम एक रूट इसके बीच में हमारे पास होगा। इसको हिंदी में अगर मैं देखूं तो ये लिखा है, यदि ए तथा बी दो ऐसी वास्तविक संख्याएं हो जिसके लिए f of a and f of b विपरीत चिन्ह के हो। विपरीत चिन्ह का मतलब अगर एफ ऑफ ए प्लस आ रहा है या आवश्यक नहीं प्लस आए माइनस आए तो ये प्लस आना आवश्यक है आपके पास, ठीक है। तो एफ ऑफ ए तथा एफ ऑफ बी विपरीत चिन्ह के हो तो समीकरण f of x equal to zero, f of x equal to zero का कम से कम एक, कम से कम एटलीस्ट वन, कम से कम एक मूल एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के मध्य होगा। ये आपका पॉजिटिव साइन है, ये नेगेटिव साइन है, तो इसके बीच में कम से कम आपका एक मूल यहाँ पर आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट एक और स्टेटमेंट मैं बताता हूँ, ये है every equation of even degree whose last term is negative has at least two real roots and one positive and other negative other negative. ये क्या कह रहा है, यदि प्रत्येक समघात वाली समीकरण, समघात वाली समीकरण जिसका अंतिम पद ऋणात्मक हो के कम से कम दो वास्तविक मूल होंगे, एक धनात्मक और दूसरा ऋणात्मक। दो वास्तविक मूलों की बात कर रहा है। जब हम कह रहे थे कि f of x equal to positive x लिया तो हमारे पास एक बार साइन बदला तो हमने कहा एक रूट आया। जब हमने कहा एफ ऑफ एक्स को एक्स को माइनस एक्स से रिप्लेस किया और उसमें भी साइन का परिवर्तन एक बार आता है तो हम कहते हैं कि एक रियल, एक पॉजिटिव रियल है, एक नेगेटिव रियल आपके पास आ रहा है। अब है अगर आपके पास, या तो मैंने कहा था इवन, जब आपको कहा था every equation of even degree, even degree का मतलब है x raise to the power n आपके पास है तो एन आपके पास इवन है, ऑड कब होगा, x raise to the power n plus one पे ये ऑड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जब इक्वेशन आपकी x raise to the power n यानी इवन समघात वाली समीकरण हो, समघात समीकरण हो और उसका लास्ट पद क्या हो, अंतिम पद ऋणात्मक हो, तो एक आपके पास पॉजिटिव रियल रूट आएगा और एक आपके पास नेगेटिव रियल रूट आएगा ही आएगा। और जब आपके पास इक्वेशन ऑड हो यानी विषमघात की हो तो कम से कम एक पद विपरीत होगा, समीकरण का कम से कम एक पद विपरीत होगा जिसका चिन्ह समीकरण के अंतिम चिन्ह के चिन्ह से विपरीत होगा। यानी कल हमने डिस्कार्टिव साइन ऑफ रूल पढ़ा था, उसमें अगर हम उसको चेंज करते हैं x को माइनस एक्स से तो उसमें उसका लास्ट वाला जो पद है उसमें आपका ये साइन परिवर्तन हो जाएगा। यानी every equation of an odd degree has at least one real root of sign opposite to that of its last term, last term से अपोजिट साइन का वो होगा। तो ये कुछ स्टेटमेंट है, इन स्टेटमेंट के बाद हम कुछ क्वेश्चंस को करते हैं जिसमें इन स्टेटमेंट्स को हम डायरेक्टली यूज करेंगे। तो अब एक आध दो क्वेश्चन आपको लेके इसको सॉल्व करवाते हैं। क्वेश्चन ढूंढते हैं पहले तो। जैसे ये है एक क्वेश्चन आपका, अच्छा क्वेश्चन है। If alpha beta gamma delta और जो भी है be the roots of equation x is to the power n plus p1 x is to the power n minus 1 plus p2 plus p2 x is to the power n minus 2 up to ये जा रहा है मेरे पास pn equal to 0। ये मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ। If alpha beta be the roots of equation है x is to the power n plus p1 x is to the power n minus 1 plus p2 x is to the power n minus 2 plus up to pn equal to 0, then prove that, तो सिद्ध कीजिए, prove that आपको सिद्ध करना है 1 plus alpha square 1 plus beta square up to जितना भी है 1 minus p two plus p four alternate sign आते जाएंगे का square plus p one minus P three, ये भी ऑल्टरनेट साइन आएंगे पी फाइव का स्क्वायर। हमको ये सिद्ध करना है। यदि अल्फा बीटा अप टू जितने भी है समीकरण x is to the power n plus p one x is to the power n minus one plus p two x is to the power n minus two plus p n equal to zero के मूल हो तो सिद्ध कीजिए। क्या सिद्ध करना है? One plus alpha square multiply one plus beta square, फिर मल्टीप्लाई होगा वन प्लस गामा स्क्वायर, फिर डेल्टा स्क्वायर अप टू जितने भी घात के समीकरण एन घात किए तो एन इसके रूट्स होंगे। Is equal to right hand side को देखिए क्या लिखा है, one minus P two plus P four alternate sign आ रहा है या माइनस है प्लस या माइनस है का होल स्क्वायर प्लस नीचे स्टार्ट हो रही है पहली टर्म पी वन, यानी सारे सारे इवन आ रहे हैं, सॉरी ऑड आ रहे हैं, P one minus P three plus P five और यहाँ भी ऑल्टरनेट साइन आ रहा है और इसका होल स्क्वायर। इसको हमें सॉल्व करना है। तो इस इक्वेशन को मैं स्टार्ट करता हूँ इसका सॉल्यूशन।
ये अल्फा बीटा जो है वो अगर समीकरण दी गई समीकरण के मूल है, मान लीजिए मान लीजिए तो क्या है, दिया है हमें, दिया है अल्फा बीटा जो है वो हमारे पास रूट्स है समीकरण, दिए गए समीकरण के, तो मैं क्या लिख सकता हूँ फैक्टर थ्योरम से, x minus alpha x minus beta, ठीक है, up to x minus gamma, कौन सी इक्वेशन के रूट्स है, जो इक्वेशन मुझे दी गई है p one x is to the power n minus one plus p two x is to the power n minus two, और ये कहाँ तक जा रही है, plus P N, plus P N, ठीक है, इसको मैं इक्वेशन नंबर वन कह देता हूँ। अब समीकरण एक में x equal to iota हम रखते हैं। अब ये उपरोक्त समीकरण जो है मेरे पास वो एक इक्वेशन जो है उसमें हम x की वैल्यू एक बार आयोटा देते हैं और एक बार माइनस आयोटा देते हैं, तो ये इक्वेशन जो है वो मेरी क्या कहलाएगी, सर्वसमीका है। आपके पास क्या हो जाएगी, सर्वसमिकाएं बन जाएगी। तो इक्वेशन नंबर वन में मैं x को रिप्लेस कर रहा हूँ किससे, आयोटा से, इन वन। तो मेरे पास क्या हो जाएगा, x iota minus alpha iota minus beta, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, equal to iota raise to the power n plus p one iota raise to the power n minus one plus p two iota raise to the power n minus two up to p n, up to p n, ठीक है। एक तो ये हो गई। तो यहाँ से इस इक्वेशन को मैं, क्योंकि n घात के समीकरण है ना, तो यहाँ से माइनस को n times अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो क्या मैं इसको ये लिख सकता हूँ, x minus alpha minus iota beta minus iota, है ना, इक्वल टू यहाँ पर iota raise to the power n को मैंने थ्रू आउट कॉमन लिया, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, ये तो हो जाएगा वन माइनस, यहाँ पर आपके पास दो टर्म में टूटेगी चीज, एक तो आपके पास क्या टूटेगा, raise to the power n, हर एक में आ रहा है raise to the power n, लेकिन यहाँ देखिए जो आपके पास आयोटा आ रहा है वो raise to the power minus one में आ रहा है, तो हमें पता है आयोटा जो है, iota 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 square is minus iota minus one, और iota cube is माइनस आयोटा और iota four is plus one, ये हमको पता ही है। तो यहाँ से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए पहली टर्म आ जाएगी ये, दूसरी टर्म आएगी आपके पास ये, तो यहाँ पर आयोटा स्क्वायर करोगे, आयोटा स्क्वायर किसके बराबर है, माइनस वन के, तो ये आपके पास आ जाएगा माइनस का पी टू, आयोटा एन तो बाहर आ गया और ये आयोटा माइनस का टू है जिसको वन अपॉन आयोटा स्क्वायर लिख सकता हूँ, तो वहां से मेरे पास आ जाएगा माइनस का वन। इसी तरीके से देखो थ्री में नहीं आएगा बट फोर में आएगा, फोर में जैसे आएगा वो प्लस साइन के साथ आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से देख लो आप, ये ऑल्टरनेट साइन आने शुरू हो जाएंगे, तो यहाँ से तो मैंने एक आपके पास ये निकाल दिया, ठीक। दूसरे में मैंने आयोटा अंदर कॉमन लिया, क्यों? अब आयोटा अंदर कॉमन कहाँ से आएगा, ये जो बचा हुआ आयोटा अंदर आएगा, iota raise to the power n तो सब में से कॉमन आ गई। अब जो आपके पास इवन वाले आ रहे हैं उसमें ये वाला आएगा, तो देखो पहले वाले में अगर आयोटा आपने कॉमन लिया तो पहली बार तो आ जाएगा पी वन, ये वाला P one, iota raise to the power n common यहाँ आ गया और ये आयोटा आपके पास यहाँ पर आ गया, तो ये आपके पास आ जाएगा प्लस का, सॉरी माइनस का iota of P I P one, फिर आ जाएगा माइनस का पी थ्री। अब माइनस का आएगा कि प्लस का आएगा ये जरा आप चेक कर लो इसमें से, और इसी तरीके से आप इसको चलते जाओ, ये आपके पास आएगा जब हमने x equal to iota लिया है तो। इसी तरीके से समीकरण एक में ही x को, x को माइनस आयोटा से रिप्लेस करते हैं, x को माइनस आयोटा से रिप्लेस करते हैं। तो माइनस आयोटा से अगर हम रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास क्या फर्क आएगा यहाँ पर, यहाँ तो minus one raise to the power n तो आना ही है, अल्फा माइनस आयोटा है वो प्लस आयोटा हो जाएगा, बीटा प्लस आयोटा, ठीक है, चलता चला जाएगा। और यहाँ पर आपके पास कितना आ जाएगा, minus one raise to the power n. अब जो आपके पास आयोटा है वो माइनस आयोटा से रिप्लेस कर रहे हो तो सीधा सीधा यहाँ पर आ जाएगा minus one raise to the power n. ये टर्म एज सच आएगी कॉमन जो पहले भी आ रही थी, पी फोर माइनस जो भी है डॉट डॉट डॉट, और ये वाली जो टर्म है वो हो जाएगी पॉजिटिव क्योंकि आयोटा को माइनस से रिप्लेस कर रहे हो, सिर्फ इतना सा फर्क लाना है आपको, पी थ्री अप टू ये। अब इक्वेशन नंबर, इसको तो मैं कह देता हूँ इक्वेशन नंबर टू और इसको कह देता हूँ इक्वेशन नंबर थ्री। इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, इन दोनों को मैंने मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो minus iota minus one raise to the power n और minus one raise to the power n, ये तो मेरे पास पॉजिटिव हो गया। यहाँ पर आएगा आपके पास alpha minus iota, alpha minus iota, alpha plus iota, फिर दूसरी बार आएगा beta minus iota, beta plus iota multiply करते चले जाएँगे। इधर क्या आएगा? Minus raise to the power iota n और plus raise to the power iota n, तो ये तो हो जाएगा प्लस का वन और यह हो जाएगा वन माइनस, ये हो जाएगा P two plus P four, P four minus up to जितना भी आपके पास है एन तक जाएगा ये का स्क्वायर मल्टीप्लाई करते जाओ, प्लस यहाँ पर प्लस माइनस है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, A square minus B square का फॉर्मूला बना लो, तो ये हो जाएगा आपके पास P one minus P three, ठीक, अप टू जो भी जा रहा है का होल स्क्वायर, ठीक। तो यहाँ से तो हो गया alpha A square minus B square, तो अल्फा स्क्वायर प्लस वन लिख सकता हूँ, यहाँ पर बीटा स्क्वायर प्लस वन लिख सकता हूँ, ठीक है, beta square plus one, this is equal to कितना हो गया, one minus P two plus P four minus P six up to का square plus P one minus P three plus P five, P five और का स्क्वायर। ये मेरे पास हो गया सॉल्यूशन, हेंस प्रूव्ड। ये आपके पास इस तरीके से सॉल्व करने हैं क्वेश्चन को, ठीक है। तो नेक्स्ट कल हम लेक्चर में और एक्स्ट्रा एग्जांपल सॉल्व करेंगे। Thank you.